नमस्कार, अपना एमपी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाएंगे। सबसे पहले इंदौर से एक बड़ी जानकारी। होटल कर्मचारी की संदिग्ध परिस्थिति में मौत हुई है। सोते हुए युवक सोफा से नीचे गिर गया। heart attack से मौत की आशंका प्राथमिक तौर पर। घटना लेकिन पास लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। परदेशीपुरा थाना क्षेत्र के रेस्टोरेंट की घटना है। मृतक युवक रोहित चौहान खंडवा का रहने वाला बताया जाता है और अब इस तरह के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि आशंका कई सारी। इंदौर की जानकारी, होटल कर्मचारी की संदिग्ध परिस्थिति में मौत हुई है। क्या कुछ हुआ इस युवक के साथ अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया। संभावना ये हो सकती है कि heart attack के चलते मौत हुई हो। आशंका इस बात को लेकर कि heart attack के चलते मौत हुई है, लेकिन इससे पहले सुसाइड नोट भी परिजनों को भेजा है, इसीलिए तमाम आशंकाएं इस मामले को लेकर जुड़ी हुई। सहयोगी अरुण हमें ज्यादा जानकारी देंगे। अरुण, क्या कुछ कार्रवाई पुलिस की तरफ से अभी तक इस मामले को लेकर?
2 बजे तक रात जग रहा था, वो वही चला रहा था।
अरुण, मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक? चलिए, शायद संपर्क नहीं हो पा रहा है, कोशिश करेंगे दोबारा से उनसे हम बातचीत करें। लेकिन इस व्यक्ति की मौत के पीछे मुख्य कारण क्या रहा, क्यों ऐसा हुआ है, ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया। एक तरफ सुसाइड नोट सामने आना, आशंका इस ओर भी कि heart attack आया है। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, सीसीटीवी फुटेज इस पूरी घटना का। सोफे से अचानक से ये व्यक्ति नीचे गिर पड़ा। अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि heart attack के चलते ऐसा हुआ होगा। परदेशीपुरा थाना क्षेत्र के रेस्टोरेंट की घटना है। मृत युवक रोहित चौहान खंडवा का रहने वाला बताया जा रहा है। इंदौर की खबर हम आपको बता रहे हैं। होटल कर्मचारी की संदिग्ध परिस्थिति में मौत हुई है। परदेशीपुर थाना क्षेत्र के रेस्टोरेंट की घटना है। सहयोगी अरुण हमारे साथ दोबारा से जुड़ रहे हैं। अरुण, क्या जानकारी इस पूरे मामले को लेकर अभी तक?
बिल्कुल, देखिए, होटल का कर्मचारी था और रात में होटल में ही रुकता था और रात 2 बजे तक ये मोबाइल चलाता रहा और उसके बाद ये पलंग से गिरा है और इसकी मौत हो गई है। हालांकि ये मौत जो है वो heart attack से बताई जा रही है, संदिग्ध परिस्थिति में मौत नहीं, heart attack ही उसको आया है और इसी वजह से ये मौत हुई है उसकी। और ये जो कर्मचारी है होटल में ही रहता था, वहीं ये मोबाइल चला रहा था रात 2 बजे तक, तो पलंग पे ही उसको heart attack आया और गिर गया।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अरुण जानकारी के लिए। तो आपको बता दें कि heart attack के चलते मौत होना सामने आया, जिस तरह से हमारे सहयोगी बता रहे हैं होटल कर्मचारी की मौत के बारे में जानकारी।
इंदौर से अगली बड़ी खबर, जहां महिला के साथ रिटायर्ड टीआई पकड़ा गया है। दूसरा ऐसा मामला, पत्नी ने फ्लैट पर बाहर से ताला जड़ दिया है। बेटी भाई के साथ पत्नी पहुंची थी। पीड़ित पत्नी ने थाने में शिकायत दर्ज करवाई है। मारपीट और प्रताड़ना के गंभीर आरोप महिला की तरफ से लगाए गए हैं। इंदौर से ये खबर है। फिर दूसरी महिला के साथ रिटायर्ड टीआई पकड़ा गया। पत्नी ने फ्लैट पर बाहर से ताला लगा दिया। बेटी भाई के साथ पत्नी यहां पर पहुंची थी। शिकायत की गई है टीआई के खिलाफ, रिटायर्ड टीआई के खिलाफ। मारपीट और प्रताड़ना के गंभीर आरोप भी महिला की तरफ से लगाए जा रहे हैं। ऐसा मामला पहले से भी सामने आ रहा था, लेकिन अब दूसरी महिला के साथ पकड़ा जाना उसी परिस्थिति में सही। अरुण हमें ज्यादा जानकारी देंगे। अरुण, क्या कुछ जानकारी अभी इस पूरे मामले को लेकर?
देखिए, वो प्रताड़ना का मामला पत्नी की ओर से बताया जा रहा है और इसमें पुलिस अभी जांच कर रही कि आखिरकार ये पूरा मामला है क्या। लेकिन जिस तरह से फ्लैट के अंदर वो पकड़े गए हैं, उन पर बाहर से ताला लगा दिया गया और ये पूरा हाई वोल्टेज ड्रामा चला। उसके बाद पुलिस भी से भी शिकायत की गई और पुलिस अब इस मामले में जांच कर रही है और जांच के बाद पूरे मामले का खुलासा होगा कि आखिरकार ये पूरा जो घटनाक्रम है क्या हुआ था।
अब कुछ ऐसी बातें भी कि पहले भी किसी महिला के साथ रिटायर्ड टीआई देखा गया, पकड़ा गया, इससे लेकर क्या कोई कनेक्शन?
हो सकता है टीआई हैबिचुअल है, इस तरह से अलग अलग महिलाओं से उसके संबंध रहे हैं और यही वजह है कि इस महिला से भी संबंध जब थे और जब ये लोग पहुंचे तो रिटायर्ड टीआई जो थे वो रंगे हाथ पकड़े गए और इसकी शिकायत भी की गई है और इस मामले में अब जांच की जा रही है कि ये जो टीआई है इनके और किन महिलाओं से संबंध थे। तो ये पूरा मामला अभी जांच में है और जांच के बाद सारी स्थिति साफ हो जाएगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अरुण जानकारी के लिए। तो फिलहाल इंतजार यही है कि पुलिस की तरफ से इस मामले को लेकर कुछ कहा जाए, क्योंकि जांच के बाद ये सब स्पष्ट हो पाएगा। ये तस्वीरें आप देखिए, लेकिन उससे पहले कि जब पत्नी वहां पर पहुंचती है। और चलिए अब सीधी तस्वीरें आपको आगर मालवा से दिखा देते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का रोड शो यहां पर लगातार जारी। भारी संख्या में बीजेपी के कार्यकर्ता पहुंचे हैं। आगर मालवा की जनता भी मुखिया को देखने के लिए आतुर। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान विकास पर्व के तहत हर एक जिले का दौरा करते हुए आज आगर मालवा के लिए सौगातों भरा दिन। यहां पर विकास की सौगात तो देंगे ही मुख्यमंत्री, लेकिन आज रोड शो के दौरान भी देखिए कितनी बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हैं भाजपा के पक्ष में प्रचार करते हुए। हालांकि मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से लगातार सौगातों का सिलसिला भी आप देख रहे हैं, क्योंकि चुनाव इसी साल, जनता को साधने की सीधी कोशिश। आगर मालवा से लाइव तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। परंपरागत तरीके से स्वागत मुख्यमंत्री का रोड शो के जरिए भी। बड़ा हुजूम आज आगर मालवा की सड़कों पर।
भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी मुख्यमंत्री का स्वागत करते हुए और उसी उत्साह के साथ सीएम शिवराज सिंह चौहान अभिवादन स्वीकार करते हुए। काफिला लगातार आगे बढ़ता जा रहा है। रोड शो सीएम का हर उस जिले में आपने देखा जब विकास पर्व के लिए मुख्यमंत्री पहुंचे। रोड शो के आखिर में जनसभा का भी आयोजन है जिसमें मुख्यमंत्री बातचीत करेंगे। पुष्प वर्षा की जा रही है मुख्यमंत्री पर, हाथ हिलाते हुए अभिवादन स्वीकार करते हुए मुख्यमंत्री। और अक्सर आपने ये भी देखा होगा कि जब जब जिले में पहुंचते हैं मुख्यमंत्री, इसी तरह से प्यार लुटाती है जनता और उसके बाद आम सभा के जरिए कहीं ना कहीं सौगातों का पिटारा खुलता है। जनहितैषी मुद्दों को भी सुनते हैं मुख्यमंत्री, त्वरित निराकरण की कोशिश भी उनकी तरफ से होती है। भाजपा के जनदर्शन की तस्वीरें भी आप इसे कह सकते हैं। जिस तरह से बीजेपी की तरफ से प्लान था कि तमाम दिग्गज नेता जमीनी स्तर पर उतरें और जनता से सीधे संपर्क करने की कोशिश करें, उसके मद्देनजर भी कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण। हालांकि विकास पर जिसकी समीक्षा भी बीते दिनों मुख्यमंत्री ने की, अच्छा खासा रिस्पांस इस अभियान के जरिए बीजेपी को मिला है। समर्थन जुटाने की कोशिश लेकिन देखिए लगातार चलती हुई। आसपास प्लेटफॉर्म्स बनाए गए जिसके जरिए मुख्यमंत्री को देख सकें लोग। स्वागत उनका खुले दिल से करते हुए आगर मालवा की जनता। आगर नगर में ही जनसभा का आयोजन, लेकिन उससे पहले की ये तस्वीरें उत्साह भर देने वाली। गाजे बाजे के साथ मुख्यमंत्री का स्वागत यहां पर, परंपरागत नृत्य। जबलपुर से अगली बड़ी खबर, युवती की खुदकुशी का मामला सामने आया था और 13वीं मंजिल से कूदकर इस युवती ने जान दे दी थी। सीसीटीवी फुटेज भी अब इस घटना से जुड़ा हुआ सामने आया है। सुसाइड करने वाली लड़की का नाम हर्षिता वासवानी बताया जा रहा है। जयपुर से साइकोलॉजी की पढ़ाई कर हर्षिता वापस लौटी थी जबलपुर। मदन महल के प्रेम नगर इलाके में परिवार के साथ रह रही थी। कल शाम उसने जान दे दी। ये तस्वीरें उससे ठीक पहले की हैं। सभी एंगल से मामले की जांच पुलिस जरूर कर रही है। गोरखपुर थाना क्षेत्र के बदरिया तिराहे पर स्थित बिल्डिंग, जहां के टॉप फ्लोर पर युवती पहुंचती है। गार्ड की तरफ से जब पूछा जाता है तो सहेली से मिलने का कहकर ऊपर जाती है, लेकिन अचानक से आत्महत्या करती है। किस वजह से ये सब हुआ है अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। बालाघाट से अगली बड़ी खबर, जहां सातनारी जलप्रपात में युवक का डूबने का वीडियो सामने आया है। युवक डूबता रहा लेकिन किसी ने बचाने की कोशिश तक नहीं की। रविवार को नहाते समय युवक डूब गया था। 48 घंटे बाद एसडीआरएफ ने शव निकाला है बाहर। ये तस्वीरें आप देखिए, कई सारे लोग आसपास मौजूद हैं, युवक को डूबते हुए देख भी रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद किसी ने बचाने के लिए जहमत नहीं उठाई। ये तस्वीरें हैरान भी करती हैं, कई बार सबक भी देती हैं कि इस तरह से लापरवाही आपके लिए भारी भी पड़ सकती है। जब जब आप ऐसे किसी क्षेत्र में जाएं तो सावधानी जरूर बरतें। एसडीआरएफ ने शव अब बरामद किया है। भरवेली थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला।
ये तस्वीरें युवक की डूबने के सामने आई हैं। पानी का तेज बहाव, जलप्रपात में डूबता हुआ युवक, जिसे आसपास लोग देख भी रहे थे, लेकिन सहायता करने के लिए आगे कोई नहीं आया। इंदौर से अगली बड़ी खबर, जहां दिव्यांग ने खुदकुशी की है। पुलिस पर गंभीर आरोप भी लगाए जा रहे हैं। पुलिस पर अभद्रता के आरोप लगाए दिव्यांग ने। ऑनलाइन फ्रॉड की रिपोर्ट दर्ज करवाने के लिए थाने ये व्यक्ति पहुंचा था। पुलिस वालों ने थाने से इसे भगा दिया। पुलिस के व्यवहार से परेशान होकर इस व्यक्ति ने जान दे दी। परिजनों को सुसाइड नोट व्हाट्सएप के जरिए भेजा है। व्हाट्सएप पर स्टेटस भी लगाया है। परिजनों ने थाने पर शव रखकर प्रदर्शन भी किया। दिव्यांग ने जनसुनवाई में कलेक्टर से भी गुहार लगाई थी। कलेक्टर ने डीसीपी को भी तलब किया था, लेकिन इसके बावजूद पुलिस वालों का ये रवैया, जिसके चलते इस दिव्यांग ने खुदकुशी कर ली। इंदौर से अगली बड़ी खबर, जहां बदमाशों की करतूत, दुकानदार पर खौलता हुआ तेल डाल दिया। दुकानदार ने बदमाशों से पैसे मांगे थे तो दुकानदार को पैसे मांगना भारी पड़ गया। दुकानदार का इलाज फिलहाल चल रहा है। बदमाशों पर गंभीर मामले पहले से ही दर्ज हैं। मामले की जांच में पुलिस लगातार जुटी हुई है। इस मामले को संज्ञान में लाने के बाद भी गिरफ्तारी अभी तक इस व्यक्ति की नहीं हो पाई है। भोपाल से अगली बड़ी खबर, जहां बीजेपी की विजय संकल्प यात्रा का नाम बदल दिया गया है। अब जन आशीर्वाद यात्रा इसका नाम होगा। जन आशीर्वाद यात्रा नाम पर सहमति बनने की खबर भी आ रही है। 5 सितंबर से 20 सितंबर तक ये यात्रा निकाली जाएगी। धार्मिक स्थानों से शुरू होगी जन आशीर्वाद यात्रा। सभी वरिष्ठ नेता अलग अलग स्थान पर पहुंचेंगे। इसी सप्ताह विधिवत इसका कार्यक्रम भी जारी हो सकता है। उज्जैन जिले की अब चर्चा करेंगे, जहां केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर पहुंच चुके हैं। उज्जैन में बीजेपी की बैठक भी होनी है, इसमें भी शामिल होंगे। संभागीय बैठक में पहुंचेंगे और मणिपुर और हरियाणा हिंसा को लेकर उनकी तरफ से बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि बीजेपी की सरकार है, कानून का राज कायम है, सरकार कानून के मुताबिक कार्रवाई भी कर रही है। शिवराज सरकार की भी तारीफ की है। प्रदेश की जीडीपी और आय अच्छी है, उनकी तरफ से कहा गया। ये भी कहा गया कि कल्याणकारी योजना के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। दमोह की अब बात करेंगे, जहां बीजेपी विधायक धर्मेंद्र सिंह लोधी के बिगड़े बोल सामने आए। हेमा मालिनी के गालों से सड़क की तुलना कर डाली। सड़क निर्माण पर विधायक बोल रहे थे और अब उनके इस बयान का वीडियो लगातार वायरल होता हुआ।
के भैया तुम्हारे तो रोड है कैसी है, तो कहीं रोडों में गड्ढा है, तुम हमें मुख्यमंत्री बनाओ, हम रोड हेमा मालिनी की गाल की तरह चिकनी कर दें। तो हेमा मालिनी को समय तो चलो गो, तो जहाँ अच्छी चिकनी रोड बने है, हमें कौन सी हीरोइन चल रही है? कैटरीना कैफ भी पुरानी हो गई अब। तो कहवे को मतलब है कि जो रोड बहुत अच्छो बने है और जो रोड इतना अच्छो बने है।
भोपाल से अगली बड़ी खबर, डॉक्टर सरस्वती सुसाइड का मामला सामने आया और गांधी मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टर सब लगातार हड़ताल पर हैं। हड़ताल का आज दूसरा दिन, डॉक्टरों ने इमरजेंसी सेवाएं बंद कर दी हैं, रूटीन सेवाओं का भी डॉक्टर्स बहिष्कार कर रहे हैं। सतना से अगली बड़ी खबर, जहां शराबी युवक ने बवाल मचाया है, महिलाओं के साथ मारपीट की है और कई लोगों से भी मारपीट करना सामने आया। ऑटो में बैठने को लेकर पूरा विवाद शुरू हुआ था। लोगों ने जैसे ही देखा कि व्यक्ति शराब के नशे में धुत है, इस व्यक्ति की भी बुरी तरह से पिटाई कर दी गई। सेमरिया चौक की पूरी घटना, तस्वीरें इसकी आपकी टीवी स्क्रीन पर। पहले इस व्यक्ति की तरफ से शराब के नशे में महिलाओं के साथ मारपीट की जाती है, उसके बाद लोगों ने इस व्यक्ति को जमकर पीटा। ये तस्वीरें आप देखिए, सेमरिया चौक की पूरी घटना है। सतना की तस्वीरें जिसमें शराबी युवक लोगों के साथ विवाद करता हुआ नजर आया। श्योपुर से अगली बड़ी खबर, कूनो में एक और चीते की मौत हो गई है। चीते की बॉडी मिली है। चीते की 2 दिनों से लोकेशन नहीं मिल रही थी। कूनो से आउटसाइड मिलने की खबर। कूनो में नामीबिया से लाए गए चीते की तफ्तीश जुटी हुई थी वन विभाग की टीम। इसमें भी कूनो प्रबंधन की टीम भी लगातार लोकेशन ट्रेस करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अब चीते की मौत के बारे में जानकारी सामने आई है। सहयोगी शैलेंद्र ज्यादा जानकारी देंगे। शैलेंद्र, क्या ये वही मादा चीता है जिसकी तलाश कर रही थी टीम?
नहीं, ये वो मादा चीता नहीं है। देखिए, जो अभी ये तबलीसी करके चीता है और ये नामीबिया से मिला था। अब अभी तक ये कारण पता नहीं चले कि इसकी मौत किस वजह से हुई है। बस ये बताया जा रहा है कि इसकी बॉडी जो है इसको पिछले 2 दिन से लगातार ढूंढा जा रहा था क्योंकि इसको रेडियो कॉलर लगा था और उसके बाद इसको ट्रीटमेंट करने के लिए ढूंढा जा रहा था, क्योंकि पिछले कुछ दिनों पहले जो चीते मरे थे 2, उन लोगों को इन्फेक्शन, उन चीतों को इन्फेक्शन मिला था। तो पूरी जो वाइल्ड लाइफ की टीम है और एक्सपर्ट आकर लगातार प्रयास कर रहे थे कि इन दोनों को, बाकी जो चीते हैं उनको ट्रैंक्विलाइज कर उन्हें भी जो इन्फेक्शन या कुछ नहीं है वो चेक किया जाए। लेकिन ये 2 दिन से ट्रेस नहीं हो पा रहा था। तबलीसी नाम का चीता था। अब इसके बाद आज उसकी बॉडी मिली है और उसके बाद ये अभी तक कारण पता नहीं लगे कि मौत की वजह क्या है, इस इन्फेक्शन से मौत हुई है या इसकी वजह कुछ और है। लेकिन अभी सबसे बड़ी बात यह कि अभी तक 9 चीते मारे जा चुके हैं और अभी अब 15 चीते वहां पर कूनो में बचे हैं। और ये जो मादा चीता की आप बात कर रहे हैं, मादा चीता अभी भी मिसिंग है, वो अभी भी नहीं मिली है।
ठीक है, चलिए, बहुत शुक्रिया आपका शैलेंद्र जानकारी के लिए। और अब देखिए सिटी टॉप 20। आगर मालवा और मंदसौर के दौरे पर सीएम शिवराज कई विकास योजनाओं की देंगे सौगात। पिपलिया मंडी में सीएम के रोड शो में उमड़ी भीड़। भोपाल में राइट फॉर डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी वॉक का आयोजन। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी और कलेक्टर ने दिखाई हरी झंडी। अटल पथ से कमला पार्क तक साइकिल रैली का आयोजन। भोपाल में डॉक्टर सरस्वती सुसाइड मामले को लेकर हड़ताल पर जूनियर डॉक्टर्स। गांधी मेडिकल कॉलेज में हड़ताल का आज दूसरा दिन। इमरजेंसी सेवाओं का भी बहिष्कार। जबलपुर में युवती ने बिल्डिंग से कूदकर दी जान। सुसाइड से पहले का वीडियो आया सामने, पड़ताल में जुटी पुलिस। श्योपुर के कूनो पार्क में एक और चीते की मौत। 2 दिनों से लापता होने के बाद मिला शव। चीते तबलीगी का शव कूनो पार्क से बाहर मिलने की खबर। इंदौर में बदमाशों ने दुकानदार पर डाला खौलता तेल। दुकानदार ने बदमाश से पैसे की मांग की। दुकानदार का इलाज जारी। इंदौर में पुलिस की अभद्रता से परेशान दिव्यांग ने की खुदकुशी। ऑनलाइन फ्रॉड की रिपोर्ट दर्ज करवाने गया था थाने। पुलिस वालों ने थाने से था भगाया। देवास में यात्री बस पलटी, एक यात्री की मौत, 35 लोग घायल। जबलपुर से इंदौर की ओर जा रही थी बस। सोनकच्छ के बीसाखेड़ी फाटे पर हादसा। ग्वालियर के डबरा में बदमाशों ने की पुलिसकर्मियों की पिटाई। 3 दिन पुराना वीडियो वायरल। नशे में धुत बदमाशों ने पुलिस के साथ की झूमा झटकी। और इसी के साथ अपना एमपी में इतना ही। नमस्कार।